Hey guys, welcome back to the channel super ideas. Super ideas में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है और आज है 26 फरवरी, तो उत्तराखंड की खास खबरों पर नजर डालते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो अभी समय है uttarakhand live news का और ये न्यूज आप लोग के लिए आती है हर रोज सुबह ठीक सात बजे। यूक्रेन में कितने लोग फंसे हैं, उत्तराखंड के पास डाटा नहीं है, अब हाथ पांव मार रही है सरकार। रूस की सेना के यूक्रेन पर हमले के बाद स्थितियां गंभीर हो रही हैं। तो उत्तराखंड में उन लोगों का रो रो कर बुरा हाल है जिनके बच्चे और परिजन यूक्रेन में हैं। उत्तराखंड सरकार लगातार भारत के विदेश मंत्रालय से संपर्क करने और हर मदद मुहैया कराने की बात तो कह रही है, लेकिन राज्य सरकार के पास यह आंकड़ा और विवरण ही नहीं है कि उत्तराखंड के कितने लोग व छात्र यूक्रेन में हैं। यूक्रेन पर हमले से संकट गहरा जाने के कारण अब राज्य सरकार हाथ पांव मार रही है और अपने प्रवासी नागरिकों के बारे में डाटा जुटाने की कवायद भी कर रही है। यूक्रेन और रूस के बीच छिड़ी जंग को लेकर वहां पर रह रहे देहरादून के छात्रों के परिजन भी चिंतित हैं। कुछ छात्रों की अपने परिजनों से मोबाइल पर बात भी हुई है, जिन्होंने वहां फिलहाल ठीक होने की बात कही है, लेकिन आज सुबह जो तस्वीरें सामने आई उसने परिजनों को डरा दिया है। राजकीय जिला कोरोनेशन अस्पताल में वरिष्ठ बाल विशेषज्ञ एवं प्रांतीय चिकित्सा स्वास्थ्य सेवा संघ के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जोशी ने बताया कि यूक्रेन में बिगड़ते हालात के चलते उनका परिवार चिंतित है। बृहस्पतिवार सुबह उनकी अपने बेटे अक्षत जोशी से मोबाइल पर बात हुई थी। अक्षत ने बताया था कि इमरजेंसी लगने की वजह से मॉल आदि में भीड़ है, लोग सामान जोड़ रहे हैं। उत्तराखंड में तीन जिलों में बारिश बर्फबारी में कोई राहत नहीं। आज अगले दो दिन मौसम का हाल देख लेते हैं। तो मौसम विभाग की भविष्यवाणी की बात करें तो प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में मौसम का मिजाज बदल गया है। बीते दिन उत्तराखंड के कई हिस्सों में बारिश और बर्फबारी का दौर जारी रहा। चारधाम समेत राज्य के ऊंचाई वाले इलाकों में खूब बर्फबारी हुई, जिससे निचले इलाकों में भी ठंड बढ़ गई। प्रदेश के निचले इलाकों में ओलावृष्टि भी हुई है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिन प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में मौसम खराब रहेगा। आज और कल बारिश से राहत मिलने के आसार कम ही हैं। मौसम विभाग ने 25 और 26 फरवरी को उत्तराखंड के उत्तरकाशी, बागेश्वर, पिथौरागढ़ जिलों के कुछ स्थानों पर बारिश का पूर्वानुमान लगाया है। सुंदर भव्य पर्वत, नदियां, खूबसूरत नजारे, वास्तुशिल्प के कारण उत्तराखंड अंग्रेजों के जमाने से लेकर आज तक रचनात्मक स्थलों में सदैव शामिल है। तो पहाड़ की विहंगम और खूबसूरत वादियों में शूटिंग के लिए फिल्मी सितारे भी लगातार उत्तराखंड का रुख कर रहे हैं।
नतीजन बीते ही कुछ सालों में उत्तराखंड हिंदी फिल्मों की शूटिंग का हब बन गया है। हॉलीवुड बॉलीवुड के प्रसिद्ध फिल्म निर्माताओं को 80-90 के दशक से ही उत्तराखंड अपनी ओर आकर्षित करते हुए आया है। दुनिया का पसंदीदा फिल्म डेस्टिनेशन बन चुके उत्तराखंड में अभी तक मधुमती, भीगी रात, कटी पतंग, Lakshya, Kedarnath, student of the year, Koi Mil Gaya, Lakshya, Dum Laga Ke Haisha, Batti Gul मीटर, बधाई दो समेत अनगिनत फिल्मों की शूटिंग की जा चुकी है। शूटिंग के लिए देवभूमि का Corbett national park, Rishikesh, Ranikhet, Nainital, Almora और मसूरी के पर्यटन स्थल आकर्षण के केंद्र हैं, जबकि बड़े पर्दे पर उत्तराखंड की वादियों की सुंदरता दर्शकों को अलग अलग अनुभव देती है। तो अब अक्षय कुमार भी उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं और उसके साथ भी काफी सारी जो फिल्में हैं अब आगे उत्तराखंड में देखने को मिलेंगी। उत्तराखंड के मदरसों में शिक्षकों की होगी जांच, भौतिक सत्यापन के बाद मिलेगा मानदेय। केंद्र सरकार की योजना स्टैंडर्ड प्रोवाइडिंग एजुकेशन मदर मदरसाज मॉनिटरिंग के तहत रखे गए शिक्षकों की जांच कराई जाएगी। मदरसा बोर्ड मदरसों में उनकी उपस्थिति का भौतिक सत्यापन कराएगा। मदरसों में कई जगहों पर शिक्षकों के न होने की शिकायतों के बाद यह कदम उठाया गया है। मदरसा आधुनिकीकरण शिक्षक संघ की ओर से भी ऐसी मांग उठाई गई थी। प्रदेश में योजना के तहत 211 मदरसों में 404 शैक्षिक शिक्षक तैनात हैं। मदरसा बोर्ड को शिकायत मिली है कि कई मदरसे ऐसे भी हैं जिसमें कि कम शिक्षक तैनात हैं, लेकिन दिखाए ज्यादा गए हैं। वहीं कई शिक्षक छोड़कर जा चुके हैं, कई कम चयन विभाग में हो रहा है। यूक्रेन में फंसे लोगों की सभी तेरह जिलों ने मांगी है जानकारी। डीजीपी अशोक कुमार ने कहा है तो उत्तराखंड सरकार यूक्रेन में फंसे राज्य के लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए कई कदम उठा रही है। राज्य के डीजीपी अशोक कुमार ने बताया कि सभी तेरह जिलों को यूक्रेन में फंसे अपने अपने जिले के लोगों की जानकारी देने को कहा गया है। अब तक पिचासी लोगों की जानकारी मिल चुकी है और यह जानकारी विदेश मंत्रालय को भेजी गई है। राज्य के मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने यूक्रेन में फंसे राज्य के लोगों की सुरक्षा के संबंध में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से फोन पर बात की है और मुख्यमंत्री ने भी इसे लेकर समीक्षा बैठक भी की है। उत्तराखंड में दूसरे राज्य का वाहन चला रहे हैं तो आप सावधान हो जाइए। एमवी एक्ट के मुताबिक ऐसे वाहनों को एक साल के भीतर संबंधित राज्य से ट्रांसफर करवाना जरूरी है, नहीं तो चालान हो सकता है। दून में कई केंद्रीय संस्थान हैं और ऐसी कंपनियां हैं जिनके दफ्तर दूसरे राज्यों में भी हैं। ऐसे संस्थानों के कर्मचारियों का जब ट्रांसफर होता है तो वो अपने वाहन भी लेकर आते हैं, लेकिन वाहन ट्रांसफर नहीं करवाते। तो किसी भी राज्य में वाहन का टैक्स पंद्रह साल के लिए जमा होता है। यदि आप इससे पहले वाहन को किसी दूसरे राज्य में ट्रांसफर करवाते हैं तो बचे हुए सालों के टैक्स को आप रिफंड करवा सकते हैं। ठंडे बस्ते में वर्ष 2017 में हुई घोषणा, लेकिन होमगार्ड के 3000 पदों पर अब तक नहीं हुई भर्ती। प्रदेश के सरकारी विभागों में होमगार्ड की महत्ता को देखते हुए इनके 3000 पदों पर भर्ती करने का निर्णय लिया गया। कई विभागों में सेवा दे रही होमगार्ड आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के साथ ही यातायात, आपदा प्रबंधन, चारधाम यात्रा और चुनाव में सक्रिय भूमिका में रहते हैं। विभागों में चतुर्थ श्रेणी के पदों पर नई भर्ती न होने के कारण अधिकांश स्थानों पर होमगार्ड की यह जिम्मेदारी निभा रही है।
होमगार्ड के इन कार्यों को देखते हुए दिसंबर 2017 में इनकी संख्या 10,000 करने की घोषणा सरकार ने की थी। दरअसल प्रदेश में अभी 6,415 होमगार्ड कार्यरत हैं और ऐसे में शासन को 3,000 पदों पर भर्ती को स्वीकृति प्रदान करनी थी। उत्तराखंड में कोरोना केसेस की बात करें तो बीते 24 घंटों में 170 संक्रमण के मामले सामने आए हैं, जबकि दो की मौत हुई है। मरीजों का आंकड़ा बात करें तो 1000 से भी कम पहुँच गया है, 240 ठीक हुए हैं। तो बृहस्पतिवार को दस हजार चार सौ इक्यावन सैंपलों की जांच की गई थी। और बात करें अगर 170 लोगों की तो देहरादून में तिरसठ, अल्मोड़ा में 25, haridwar में 17, चंपावत में 14, उत्तरकाशी में 12, पौड़ी में 11, पिथौरागढ़ में 7, चमोली में 7, रुद्रप्रयाग में 5, नैनीताल में 4 और उधम सिंह नगर में 2, बागेश्वर में 2 और टिहरी जिले में 1 संक्रमित मिला है। उत्तराखंड के मेटल उद्योग पर पड़ रहा है असर। रूस यूक्रेन ने कुछ चीजों को किया है आयात। रूस और यूक्रेन के बीच जंग छिड़ गई है और दोनों ही देशों से भारत के व्यापारिक संबंध हैं। उत्तराखंड के महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र काशीपुर की उद्योग जगत भी इससे अछूता नहीं है। काशीपुर में भी इस मामले को लेकर औद्योगिक जगत में हलचल देखी जा रही है। पिछले दो साल से कोविड जैसे महामारी से लड़ते हुए पटरी पर वापस लौट रहे इंडस्ट्री के लिए यह एक और झटका साबित हो रहा है। भारत में इंजीनियरिंग और स्टील इंडस्ट्री से जुड़े कारोबार काफी हद तक कच्चे मालों और मशीनरी के लिए रूस और यूक्रेन पर ही निर्भर हैं। इन देशों से आयरन मेटल और स्टील, बेस मेटल और बॉयलर और आधुनिक मशीनों का आयात होता है। चारधाम यात्रा किराए में वृद्धि की तैयारी हो रही है। अब तक 2019 की कीमतों पर चल रहा था संचालन। कोरोना के मामले कम होने के बाद इस बार परिवहन व्यवसायियों को भी यात्रा सीजन में काफी उम्मीदें हैं। अब तक वर्ष 2019 के किराए के आधार पर ही यात्रा का संचालन हो रहा था। इस बीच डीजल के दामों में वृद्धि हुई है, जिसको देखते हुए इस साल यात्रा किराए में वृद्धि तय मानी जा रही है। यात्रा से जुड़ी प्रमुख परिवहन कंपनियों ने इसकी पुष्टि की है। पिछले दो वर्ष से कोरोना संक्रमण के कारण यात्रा सुचारू नहीं चल पाई थी। कई बस मालिकों ने अपने परमिट सरेंडर कर दिए थे। पिछले साल अंतिम समय में यात्रा शुरू करने के आदेश हुए थे। तो ये थी दोस्तों उत्तराखंड से जुड़ी हुई कुछ खास खबरें। इसी तरीके से हर खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोग को मिल सके। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।